हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एसएससी मेकर के यूट्यूब चैनल पे। और इस चैनल पर आपको रेलवे, एसएससी और ग्रुप डी एग्ज़ाम से संबंधित जितनी भी इन्फॉर्मेशन होती है वो दी जाती है। तो आप सभी देख सकते हैं कि अभी रेलवे के द्वारा 28/1/2022 को frequently asked the question on RRB recruitment process के संबंध में जो स्टूडेंट्स ने इनसे क्वेश्चन पूछे थे उसके संबंध में इन्होंने आंसर दिया है। तो हम उसके बारे में देखेंगे कि किस प्रकार से। तो यह पहला नोटिस देख सकते हैं जो कि यहाँ पे दिखाया गया है। तो इनके द्वारा ये गया है, तो मैं आपको वही दिखाता हूँ कि इसके अंतर्गत इन्होंने कौन-कौन सी बातें बताई है। तो हम ये देख सकते हैं कि इनके द्वारा जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनका आंसर दिया गया है कि what is RRB, what is its role and function. तो ये क्वेश्चन पूछा गया था स्टूडेंट्स के द्वारा कि आरआरबी क्या है और what is the role of and इस फंक्शन पूछे गए थे। तो इसका आंसर आया है आरआरबी की तरफ से कि railway recruitment board function under the ministry railways government of the India. It is primary responsible for recruiting the group C staff. There are 21 RRBs in the country. तो इनके द्वारा कहा गया है कि ये 21 आरआरबीज है कंट्री के अंदर और ये जो काम करती है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंडर में ये सारी कार्य करती है। तो ये क्वेश्चन का आंसर दिया गया। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन पूछा गया कि recruitment done earlier by RRBs, ये पूछा गया है स्टूडेंट्स की तरफ से। तो इनके द्वारा आंसर दिया गया है कि हाँ, RRB have notified to, दो लाख तिरासी हज़ार सात सौ सैंतालीस वैकेंसी सिंस 2018, 2018 में has given appointment to more than 1.32 lakhs candidate, 1.32 lakh जो मतलब कि, अ, स्टूडेंट्स को इनके द्वारा, अ, मतलब ज्वाइनिंग दे दी गई है। और रिमेनिंग वैकेंसी अंडर प्रोसेस है, जो टोटल वैकेंसी दो लाख तिरासी हज़ार सात सौ सैंतालीस थी। तो आप ये देख सकते हैं कि काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे इनके द्वारा बताया गया है। What recruiting is conduct with two stage computer based test. तो मतलब कि क्या कारण है कि कंडक्ट विद टू स्टेज के बारे में इन्होंने बताया गया है। तो इनके द्वारा ये कहा गया है कि कैंडिडेट काफ़ी ज़्यादा होते हैं। In case of the number of candidate who applied against the notification are larger in number and are more than 1 crore, then it advisable to conduct CBT in two stage. इनके द्वारा कहा गया है कि जब ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं तो हम दो एग्ज़ाम कंडक्ट करते हैं जिससे कि नॉर्मलाइजेशन के बेसिस पे कोई बाहर ना हो जाए। तो पहली स्टेज कंडक्ट की जाती है, उसके बेसिस पे ज़्यादा स्टूडेंट को मतलब कि निका मतलब कि छटनी कर दी जाती है उनको, और फिर उनसे एक और एग्ज़ाम लिया जाता है जिसके माध्यम से एक जो करेक्ट स्टूडेंट होते हैं वो निकल के आ जाते हैं। तो ये सही मेथड भी है, बस प्रोसेस थोड़ी सी लंबी हो जाती है तो वो प्रोसेस इनको फास्ट करनी चाहिए। फोर्थ क्वेश्चन इनसे पूछा गया कि what is the base, basis of short listed candidate for CBT two. तो स्टूडेंट्स के द्वारा पूछा गया है कि जो सीबीटी टू के लिए आप शॉर्ट लिस्ट करते हो वो आपका तरीका क्या है। तो इनके द्वारा बताया गया है कि as per railway recruitment board manual of 2015, 2015 का जो मैनुअल था उसके अकॉर्डिंग जितनी वैकेंसी होती थी उसका 10 गुना लिया जाता था पहली स्टेज में, और 10 गुना लेकर जैसे कि 10, अ, अ, 10 वैकेंसी है तो 100 स्टूडेंट्स को ले लिया सीबीटी टू के लिए, उसी प्रकार से इन्होंने बताया है। तो उसके बारे में इनके द्वारा ये इन्फॉर्मेशन दी गई है। लेकिन इनके द्वारा कहा गया है कि अभी टेन प्लस टू को भी इसमें शामिल कर लिया गया है, इस कारण से ये बोल सकते हैं 2015 के बाद लगभग 15 गुना स्टूडेंट को यहाँ पे लेना इन्होंने शुरू कर दिया। लेकिन 2015 का जो मैनुअल था उसके अकॉर्डिंग तो 10 टाइम था, लेकिन उसके बाद इन्होंने लगभग हम ये बोल सकते हैं 15 टाइम्स लेना शुरू कर दिया। अगला कहा गया है फिफ्थ क्वेश्चन में कि how many candidates are short listed for second stage CBT two for NTPC. तो इस एग्जाम के बारे में पूछा गया कि how many candidates are short listed for second stage CBT two for NTPC जो एग्जाम हुआ था उसमें कितने, तो इनके द्वारा कहा गया है कि 20 टाइम्स the notified vacancy, मतलब कि फर्स्ट स्टेज में हमने 20 गुना विद्यार्थियों को पास किया है, न कि इन्होंने ये कहा कि हमने रोल नंबर, तो इन्होंने विद्यार्थियों को पास किया है 20 गुना को। ये थोड़ी सी अलग चीज़ है यहाँ पे, इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखिएगा। टेन प्लस टू तो इनके द्वारा कहा गया है, ठीक है। शॉर्ट लिस्टेड, अब सिक्स्थ क्वेश्चन है कि short short listing should be done for seven lakh candidate not seven lakh roll numbers. तो अब जो स्टूडेंट के द्वारा पूछा गया कि सात लाख कैंडिडेट को पास किया है, न कि आपने सात लाख रोल नंबर को ये किया है। तो इनके द्वारा कहा गया है कि now where it now where was wait is mentioned that 7 lakh district candidate will get shortlisted for second stage CBT, CBT since second stage consists of CBT of 5 different level and a candidate can be shortlisted for more than one level as per the eligibility, merit and option. The list 7 lakh roll number will have some names appearing in more than one. तो इनके द्वारा कहा गया हमने जो सात लाख पास किए हैं उन, तो उसके अंतर्गत क्या है कि एक ही स्टूडेंट का दो बार जो है वो काउंट किया गया है इसमें, इस कारण से सात लाख हो रहे हैं। तो वैसे तो तरीका ये होना चाहिए था कि सात लाख रोल नंबर को पास करें। RRB have short listed candidate only four five times of notified vacancy. तो अब स्टूडेंट ने पूछा है कि आपने जो सात लाख पास किए हैं उसमें केवल चार पाँच गुना स्टूडेंट ही हैं, न कि क्योंकि एक एक स्टूडेंट का बहुत सारी जगह पे पाँच पाँच लेवल पर भी सिलेक्शन हुआ है। तो इनके द्वारा कहा गया, तो इन्होंने कहा है फिर से the short listing have been done level post wise at the rate 20 times notified vacancy as elaborate in para 13 of notification. The list, uh, the list lists contain seven lakh five thousand four hundred forty six roll number which is 20 times notified vacancy of। तो इनके द्वारा कहा गया है कि जो पैरा नंबर 13 है नोटिफिकेशन का उसके अंतर्गत दिखाया गया है और सात लाख जो रोल नंबर है which is 20 times notified vacancy. तो इन्होंने कहा कि पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी का 20 टाइम्स जो है वो सात लाख पाँच हज़ार चार सौ छियालीस बनता है। तो इनके द्वारा ये बात कही गई है। तो ten ten candidates use to fight for one post, now one candidate will fight for ten post. तो अब स्टूडेंट के द्वारा कहा गया है कि आपने एक पोस्ट के लिए दस स्टूडेंट को आ, मतलब कि ये बोल सकते हैं कि सेलेक्ट करना था, लेकिन आपने क्या किया है कि एक स्टूडेंट को दस पोस्ट के लिए सेलेक्ट किया है। तो अब आरआरबी ने जवाब दिया कि finally thirty five thousand two hundred eighty one, पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी district candidate will be selected and one candidate will be appointed against only one post depending upon merit and preference, hence no post will remain. इनके द्वारा कहा गया है कि एक स्टूडेंट को एक पद ही दिया जाएगा। जब आप एक स्टूडेंट को एक पद ही दे रहे हैं तो फिर एक स्टूडेंट को दो दो पद के लिए सेलेक्ट क्यों कर रहे हैं? इस हिसाब से तो क्या हो जाएगा कि वैकेंसी खाली रह सकती है। लेकिन इन्होंने कहा है कि हम मेरिट वाइज उसको वरीयता देंगे। तो एक स्टूडेंट अगर दो पे सेलेक्ट हो जाएगा तो फिर क्या करेंगे ये, ये इन्होंने एग्जैक्ट क्लियर नहीं किया है। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि graduate candidate are getting undue benefit of becoming eligible for both graduate and 10 plus 2 level post. Had there been different notification for graduate and 10 plus 2 level post as used to be done earlier, they they would have to succeed in two different exams. अब स्टूडेंट के द्वारा पूछा गया कि ग्रेजुएट कैंडिडेट जो है वो ग्रेजुएशन वाले पोस्ट पर भी सेलेक्ट होगा और टेन प्लस टू लेवल वाले पोस्ट पर भी सेलेक्ट होगा। इनके द्वारा क्या कहा गया है, The integration of recruitment for graduate and 10 plus 2 level posts have been done to save time, energy and effort, which has been proved useful during COVID-19 pandemic. Also, standard of CBT1 have been kept of 10 plus 2 level so as to be not to put disadvantage to 10 plus 2 level student, and it is only in CBT2 that standard will be different across level. ये बोल रहा है कि इनके द्वारा बोला गया है कि जो स्टैंडर्ड होगा एग्जाम का वो अलग-अलग स्टैंडर्ड होगा, लेकिन यहाँ पे वैसे ही पता चल रहा है कि टेन प्लस टू वाले को बीट कर जाएंगे कौन, जो ग्रेजुएशन लेवल वाले होंगे। टेन प्लस टू का तो नुकसान होना पक्का है, लेकिन उन्होंने ये चीज़ें एग्जैक्टली रूप से क्लियर नहीं की, केवल इन्होंने बता दिया है कि कौन-कौन सी चीज़ें हमने रखी है। What has railway done for protesting candidate against NTPC result? तो टेंथ लेवल क्वेश्चन या टेंथ क्वेश्चन में पूछा गया है कि what have railways done for protesting candidate against NTPC result. तो ntpc result के खिलाफ जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो एनटीपीसी ने इसके द्वारा क्या किया है, तो आरआरबीज है पोस्टपोन्ड। तो इनके द्वारा कहा गया है कि आरआरबी ने सेकेंड स्टेज सीबीटी का जो एग्जाम है वो पोस्टपोन कर दिया है। Uh, CBT of NTPC and first stage CBT of level 1. A higher power committee, uh, comprising senior officials has, uh, has been formed to look into the concern and doubt raised by candidates in regard the result of first stage computer. तो हाई पावर की कमेटी बनाई गई है, सारी बातें बोली है इन्होंने। और NTPC without affecting existing shortlisted candidate and introducing of second stage CBT in जो इन्होंने जो दे रखा है कि C N R R C one two thousand nineteen. How can student lodged their grievance to the committee? तो इनके द्वारा कहा गया जब कि किस प्रकार से कमेटी को स्टूडेंट अपनी बात पहुंचाएंगे, तो इन्होंने कहा कि candidates can submit concern using link इन्होंने दिया H T T P iroms dot C O M outreach available on R R B's website. तो इन्होंने ये लिंक दे दिया है। ट्वेल्थ लेवल क्वेश्चन है कि what is the last date of registering grievance of the committee, तो उन्होंने सोलह दो दो हज़ार बाईस बताई है। What is the timeline for the committee to address the grievance, तो इन्होंने बताया कि चार मार्च को कमेटी जो है अपनी रिकमेंडेशन देगी कि उनके द्वारा क्या डिसीजन लिया गया है। वाई है why has three been delay in recruitment process, तो the recruitment process has got delay due COVID nineteen, COVID nineteen का बहाना है since March 2020 and various restriction imposed on the account of various stages, the capacity that can be utilized for CBT has also got impact because of social distancing norms leading to increase in number of shifts. First shift CBT Of C E N one thirty three shift हुई है, उसके बारे में बताया गया है, और सी बी टी की। तो इस प्रकार से इन्होंने जो क्वेश्चन पूछे थे तो आरआरबी काफ़ी एक्टिव दिख रहा है, तो इस हिसाब से इन्होंने सारे क्वेश्चन का आंसर दिया है। तो इसी प्रकार की और भी अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और पास में नोटिफिकेशन बेल होगा उसको क्लिक कर लीजिएगा। जो भी रेलवे, एसएससी या ग्रुप डी या अदर जितने एग्जाम्स होते हैं उनकी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वीडियो देखने के लिए सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thanks for watching.